जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त केबी और करंट अफेयर्स 2020 के लिए एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो हम लोग वर्ष 2020 के जो भी आपके Topic Wise Current Affairs हैं उनकी सीरीज को यहाँ पर डिस्कस कर रहे थे और उसी क्रम में ये हमारा आज चौदहवां वीडियो है और इस वीडियो में आज हम NASA और इसरो के जो भी मिशन 2020 में घोषित किए गए हैं या फिर लॉन्च किए गए हैं उनसे जुड़े हुए प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो ये हमारी साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंतर्गत एक सीरीज है और यह आपके सभी प्रकार की परीक्षाओं के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा और इससे पहले के जो भी हमारे वीडियो हैं उन वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से आप उन वीडियो को देख सकते हैं। और जो मैंने राज्य वाले करंट अफेयर्स की सीरीज शुरू की है उसके वीडियो आपको कल से मिला करेंगे, तो वह सीरीज तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगी। तो चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि सोलह साइकी जो कि हाल ही में चर्चा में रहा था, यह क्या है? तो सोलह साइकी के बारे में मैंने आपको बताया था कि यह एक एस्टेरॉयड है, यानी कि यह एक क्षुद्र ग्रह है। और चर्चा में ये क्यों रहा था? क्योंकि इसके बारे में एक रिपोर्ट आई थी कि यहाँ पर जो धातु हैं, यानी कि यहाँ पर जो आपको मेटल मिलेंगे उनकी कीमत लगभग दस हजार क्वाड्रिलियन है। कितनी है? दस हजार क्वाड्रिलियन है। तो ये रिपोर्ट आई थी, तो ध्यान रखिएगा यह एक एस्टेरॉयड है। अगला प्रश्न है, प्रत्येक वर्ष विश्व अंतरिक्ष सप्ताह कब मनाया जाता है? तो अगर हम लोग बात करते हैं विश्व अंतरिक्ष सप्ताह की, तो ये मनाया जाता है चार से दस अक्टूबर को, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। तो बस आपको ध्यान रखना है कि चार से दस अक्टूबर तक ये मनाया जाता है। और इस बार की थीम रही सैटेलाइट इंप्रूव्स लाइफ। क्या रहा? Satellite improves life. अगला प्रश्न है, भारतीय स्पेस एजेंसी इसरो ने किस वर्ष शुक्र ग्रह के लिए एक मिशन शुक्रयान वन लॉन्च करने की घोषणा की है? तो इसरो ने कहा है कि हम इसे लॉन्च करेंगे 2025 तक और इसमें इसरो की मदद करेगा फ्रांस। कौन? फ्रांस की स्पेस एजेंसी है सी ई सी एन ई एस, जिसके द्वारा यहाँ पर सहायता की जाएगी। तो नीचे कमेंट में आप ये बता दीजिएगा कि सी एन ई एस का पूरा नाम क्या है। तो बस आप ध्यान रखेंगे कि शुक्रवान, शुक्रयान वन मिशन 2025 में प्रस्तावित है और इसमें हमारी सहायता करेगा फ्रांस। अगला प्रश्न है, सात नवंबर 2020 को पृथ्वी अवलोकन उपग्रह E O S zero one को किस रॉकेट की सहायता से लॉन्च किया जाएगा? तो इसे लॉन्च किया गया है P S L V C forty nine की सहायता से, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। और कल ही हम लोगों ने डिस्कस किया था कि P S L V सी फिफ्टी की सहायता से भी एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट को लॉन्च किया जाएगा। तो छोटा सा नाम है उस सैटेलाइट का, तो नीचे कमेंट में आप बता दीजिएगा कि वह सैटेलाइट का नाम क्या है जिसे 17 दिसंबर को अभी लॉन्च किया जाना है। तो बस आप ध्यान रखेंगे कि E O S zero one यह एक हमारी अर्थ इमेजिंग सैटेलाइट है और इसे P S L V C forty nine rocket की सहायता से लॉन्च किया जाएगा। अगला प्रश्न है, किस देश ने क्षुद्र ग्रह के लिए दुनिया के पहले खनन रोबोट एस्ट्रॉयड माइनिंग रोबोट को लॉन्च किए जाने की घोषणा की? तो ये घोषणा की है चीन ने। किसने? चीन के द्वारा ये घोषणा की गई है कि हम लोग यहाँ पर एक रोबोट भेजेंगे माइनिंग के लिए। कहाँ पर? जो हमारे एस्ट्रॉयड होते हैं। और आप ध्यान रखिएगा कि इसके लिए नियो वन नाम का एक यहाँ पर 30 ग्राम भार का अंतरिक्ष यान भी भेज दिया गया है चीन के द्वारा, जिसके द्वारा यहाँ पर उस पार्टिकुलर एस्ट्रॉयड के ऊपर इस बात का पता लगाया जाएगा कि वहाँ पर किस प्रकार के खनिज संसाधन उपलब्ध हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय स्पेस एजेंसी इसरो किस स्पेस एजेंसी के साथ मिलकर निशान मिशन, निसार मिशन को लॉन्च करेगा? तो ये लॉन्च किया जाएगा नासा के साथ में मिलकर के। किसके साथ? नासा के साथ में मिलकर के। तो पहले आप ये ध्यान रखेंगे कि इस मिशन का पूरा नाम है NASA ISRO synthetic aperture radar और इसे सितंबर 2022 में दोनों स्पेस एजेंसियों के द्वारा लॉन्च किए जाने की योजना है। अगला प्रश्न है, किस स्पेस एजेंसी के सोफिया ने पहली बार चंद्रमा की सतह पर पानी की खोज की है? तो सोफिया के द्वारा पानी की सतह पर खोज किया गया, चंद्रमा की सतह पर पानी की खोज की गई है और यह है नासा का। किसका? नासा के द्वारा भेजा गया था सोफिया। तो बस आप ध्यान रखेंगे कि सोफिया का पूरा नाम है stratospheric observatory for infrared astronomy और इसी के द्वारा चंद्रमा के क्लेवियस नाम के क्रेटर के ऊपर अभी जल की खोज की गई है। तो इनके बारे में आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, नासा किस कंपनी के साथ मिलकर चंद्रमा पर पहले फोर जी सेल का निर्माण करेगी? तो ये जो पहला फोर जी सेल होगा इसका निर्माण किया जाएगा नोकिया की मदद से, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। तो बस आपको ध्यान रखना है कि नासा ने ये प्लान बनाया है कि आने वाले 10 वर्षों के अंदर हम लोग इंसानों को पहुंचा देंगे चांद के ऊपर। अब चांद के ऊपर इंसान पहुंचे उससे पहले वहां पर इंटरनेट का पहुंचना जरूरी है, क्योंकि इंटरनेट अगर रहेगा नहीं तो इंसान को आप कुछ भी दे दीजिए वो भाग के फिर चला आएगा अर्थ पर। तो इसीलिए फोर जी सेल का निर्माण किया जाएगा नासा के द्वारा नोकिया की मदद से। अगला प्रश्न है, अक्टूबर 2020 में किस देश की स्पेस एजेंसी के द्वारा भारत की इंडिया सैट सैटेलाइट लॉन्च की गई? तो ये वैसे बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न नहीं है, ध्यान रखिएगा कि नासा के द्वारा इस सैटेलाइट को लॉन्च किया गया था।
अगला प्रश्न है, नवंबर 2020 में नासा ने किस स्पेस एजेंसी के साथ मिलकर सेंटिनल सिक्स, जिसे हम लोग प्रहरी सिक्स के नाम से जानते हैं, इस उपग्रह को लॉन्च किया? तो इसे लॉन्च किया नासा ने यूरोपियन स्पेस एजेंसी के साथ में मिलकर के। तो बस आपको ध्यान रखना है कि जो हमारे समुद्रों में जल का स्तर होता है उसकी मॉनिटरिंग के लिए नासा के द्वारा ईएसए के साथ में मिलकर के सेंटिनल सिक्स नाम के सैटेलाइट को लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है, नवंबर 2020 में क्रू वन मिशन के अंतर्गत स्पेस एक्स ने कितने अंतरिक्ष यात्रियों को स्पेस में भेजा है? तो क्रू वन मिशन की बात करें या फिर डेमो टू मिशन की बात करें, इसके अंतर्गत कुल मिलाकर के चार व्यक्तियों को स्पेस एक्स ने अंतरिक्ष में भेजा है। और इसके साथ ही स्पेस एक्स पहली निजी कंपनी बन गई है जिसके द्वारा व्यक्तियों को यहाँ पर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में भेजा गया है। तो यहाँ पर कुल मिलाकर के चार व्यक्ति थे और जो कैप्सूल था, यानी कि जिसमें बैठ करके ये चारों गए हैं, उसका नाम रखा गया है रेजिलियंस। तो इस कैप्सूल का नाम भी आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, ओसिरिस रेक्स मिशन किस स्पेस एजेंसी का बेनु क्षुद्रग्रह के लिए एक मिशन है? तो ये जो मिशन है ये है नासा का। किसका? नासा का यह एक मिशन है। तो आप ध्यान रखेंगे कि अभी ओसिरिक्स मिशन के अंतर्गत जो यहाँ पर स्पेसक्राफ्ट भेजा गया था, या आप कह सकते हैं यहाँ पर जो कैप्सूल भेजा गया था, उसने इस ग्रह से सैंपल को एकत्रित कर लिया है और अब यह पृथ्वी के लिए रवाना हो चुका है। तो 2016 में नासा के द्वारा ओसिरिक्स रेक्स मिशन को लॉन्च किया गया था। अगला प्रश्न है, किस स्पेस एजेंसी ने इंसानों की तरह बात करने में सक्षम व्योमित्र नाम के रोबोट को लॉन्च किया? तो ये जो व्योमित्र नाम का रोबोट है इसे बनाया है हमारे इसरो ने। किसने? इसरो के द्वारा गगनयान मिशन के लिए इसे बनाया गया है। और गगनयान मिशन के अंतर्गत इसरो की ये योजना है कि हम लोग इंसानों को भेजेंगे स्पेस में, लेकिन उससे पहले इसरो टेस्टिंग करेगा और उस टेस्टिंग में यहाँ पर व्योमित्र नाम के रोबोट को भेजा जाएगा। अगला प्रश्न है, इसरो ने जी सैट थर्टी नामक भारी संचार उपग्रह को किस देश से लॉन्च किया है? तो ये जो आपका भारी संचार उपग्रह है इसे लॉन्च किया गया फ्रेंच गयाना से। फ्रेंच गयाना जो कि दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का एक देश है, यहाँ पर एरियन फाइव जो कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी का एक रॉकेट है, उसकी सहायता से जी सैट थर्टी को लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है, नासा ने स्पिट्जर स्कोप टेलीस्कोप को कितने वर्षों के बाद में डिकमीशन किया है? तो इसने कुल मिलाकर के 16 वर्षों तक अपनी सेवा दी थी नासा को और अब इसे डिकमीशन कर दिया गया है। अगला प्रश्न है, नासा की एस्ट्रोनॉट क्रिस्टीना कोच कितने समय अंतरिक्ष में बिताकर वापस पृथ्वी पर लौटी हैं? तो इन्होंने कुल मिलाकर के 328 दिन अंतरिक्ष में बिताए और उसके बाद में ये वापस लौटी थी। तो बस आप ध्यान रखिएगा कि नासा के एस्ट्रोनॉट हैं क्रिस्टीना कोच और इन्होंने एक महिला के तौर पर सबसे अधिक समय तक अंतरिक्ष में बिताने का रिकॉर्ड बना दिया है। वैसे अगर हम लोग बात करते हैं कि सबसे ज़्यादा समय तक कौन रहा है, तो वह आपके हैं रूस के वालेरी पोलाकोव। क्या नाम है? रूस के वालेरी पोलाकोव। इन्होंने लगातार 438 दिनों तक अंतरिक्ष में रहे थे। अगला प्रश्न है, अमेरिका के स्पेस एजेंसी ने किसके साथ मिलकर सूर्य के ध्रुवों की मैपिंग के लिए सोलर ऑर्बिटर प्रोब को लॉन्च किया? तो इसे लॉन्च किया गया है यूरोपियन स्पेस एजेंसी के साथ में मिलकर के। तो बस आप ये ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर अमेरिका के द्वारा सोलर ऑर्बिटर प्रोब को यूरोपियन स्पेस एजेंसी के साथ में मिलकर के लॉन्च किया गया है और ये लॉन्च किया गया है सन के स्टडी के लिए। अगला प्रश्न है, हाल ही में शोधकर्ताओं के द्वारा अंतरिक्ष के बिग बैंग के बाद किस नाम से दूसरे सबसे बड़े विस्फोट की खोज की गई? तो ये जो दूसरा सबसे बड़ा विस्फोट है इसका नाम रखा गया है कोलोजल एक्सप्लोजन। क्या है? कोलोजल एक्सप्लोजन इसका नाम है और इसकी खोज अभी हाल ही में शोधकर्ताओं के द्वारा की गई है। खोज कहाँ से हुई? तो ऑस्ट्रेलिया में एक शहर है जिसका नाम है पर्थ और पर्थ में आपको मिलेगा रेडियो एस्ट्रोनॉमर रिसर्च। तो यहीं से इस कोलोजल नाम के एक्सप्लोजन की खोज की गई और यह बिग बैंग के बाद का दूसरा सबसे बड़ा विस्फोट है। अगला प्रश्न है, किस स्पेस एजेंसी ने अपने मार्च 2020 के रोवर का आधिकारिक नाम परसेवरेंस रखा है? यानी कि जो यहाँ पर रोवर चलेगा उसका नाम परसेवरेंस रखा है, तो ये रखा है नासा ने। तो आपको ध्यान रखना है कि नासा के द्वारा मार्स 2020 नाम से अभी मार्स ग्रह के लिए एक मिशन को लॉन्च किया गया है और इसी में जो आपका रोवर है उसका नाम रखा गया है परसेवरेंस। और ये जो मंगल ग्रह का मिशन है इसके अंतर्गत जो नासा का यान होगा वह जेजेरो क्रेटर के ऊपर लैंड करेगा मंगल प्लैनेट के। अगला प्रश्न है, यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा 2022 में किस स्पेस एजेंसी की सहायता से एक्सोमार्स मिशन को लॉन्च किया जाएगा? अब यूरोपियन स्पेस एजेंसी का यह जो मिशन है उसे लॉन्च किया जाना था 2020 में, लेकिन कुछ यहाँ पर दिक्कत के कारण अब इसे 2022 में लॉन्च किया जाएगा। और इसमें यूरोपियन स्पेस एजेंसी की मदद रूस की स्पेस एजेंसी रॉसकॉस्मोस के द्वारा की जाएगी। तो बस आप ध्यान रखेंगे यहाँ पर भी एक रोवर जाएगा मार्स के ऊपर और इस रोवर का नाम रोसालिंद फ्रैंकलिन रखा गया है। क्या है? रोसालिंद फ्रैंकलिन इसके रोवर का नाम है। अगला प्रश्न है, अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा के द्वारा किस वर्ष तक चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर मानव आधार शिविर आर्टेमिस स्थापित किए जाने की घोषणा की गई? यानी कि यहाँ पर नासा के आर्टेमिस मिशन की ही बात हो रही है जो कि है चंद्रमा के लिए, और इसके अंतर इस मिशन को लॉन्च किया जाएगा 2024 में। कब? 2024 में इसे लॉन्च किया जाएगा। तो बस आप ध्यान रखेंगे कि नासा के द्वारा जो आर्टेमिस मिशन प्रस्तावित किया गया है इसके अंतर्गत नासा चंद्रमा के ऊपर अगले पुरुष और दुनिया की पहली महिला को भेजेगा। तो इसके अंतर्गत शिविर उविर भी लगाए जाएंगे और इसी के टावर वावर की व्यवस्था भी नासा के द्वारा की जानी शुरू कर दिया गया है।
अगला प्रश्न है, वर्ष 2020 में अमेरिकी स्पेस एजेंसी NASA ने अपने किस मिशन की 50वीं वर्षगांठ को मनाया है? तो यहाँ पर अपोलो 13 मिशन की 50वीं वर्षगांठ मनाई गई है। अब आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि अपोलो नाम का जो तेरह, अपोलो 13 नाम का मिशन था, यह अमेरिका का एक फेल मिशन था। फिर भी अमेरिका की जो स्पेस एजेंसी है NASA, उसके द्वारा इसकी वर्षगांठ मनाई गई, क्योंकि उनका मानना है कि इंसान कभी फेल नहीं होता है, वह या तो जीतता है या फिर सीखता है। और जिस मिशन के अंतर्गत नील आर्मस्ट्रांग चंद्रमा पर पहुँचे थे, वह अमेरिका का अपोलो 11 मिशन था। तो इसके बारे में भी आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, NASA के लिए सबसे अधिक समय तक कार्य करने वाले हबल स्पेस टेलीस्कोप की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है? तो यहाँ पर इसकी 30वीं वर्षगांठ मनाई गई। कौन सी? 30वीं वर्षगांठ मनाई गई। और आपको ध्यान रखना है कि 1990 में हबल स्पेस टेलीस्कोप को लॉन्च किया गया था। तो ये प्रश्न ऑलरेडी परीक्षा में पूछा जा चुका है कि कब इसे लॉन्च किया गया था, तो ध्यान रखिएगा 1990 में इसे लॉन्च किया गया था। अगला प्रश्न है, किस स्पेस एजेंसी के द्वारा सनराइज मिशन की घोषणा की गई है? तो ये जो सनराइज नाम का मिशन है, ये है NASA का। किसका? NASA का यह मिशन है। तो इसका पूरा नाम है sun radio interferometer space experiment. और इसके अंतर्गत जो भी आपके सूर्य के तूफान जनरेट होते हैं, उनकी स्टडी के लिए NASA के द्वारा इसे लॉन्च किए जाने की घोषणा की गई है। लॉन्च कब होगा? तो 2023 में इसे लॉन्च किया जाएगा। अगला प्रश्न है, ज्वालामुखी व भूकंप के पूर्वानुमान के लिए किस स्पेस एजेंसी ने सायर्स मिशन की घोषणा की है? तो ये जो सायर्स नाम का मिशन है, इसकी घोषणा की है NASA ने। किसने? NASA के द्वारा इसकी घोषणा की गई है। अब सायर्स का पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम है CubeSat imaging radar for earth science, यानी कि जो हमारे पृथ्वी है उसकी मॉनिटरिंग के लिए यहाँ पर NASA के द्वारा रडार को स्पेस में स्थापित किए जाने की योजना है। अगला प्रश्न है, NASA के पहले मंगल हेलीकॉप्टर का नाम क्या निर्धारित किया गया? तो यहाँ पर जो मंगल हेलीकॉप्टर है उसका नाम रखा गया है इंजेन्यूटी। क्या है? इंजेन्यूटी इसका नाम है। अब अभी मैंने आपको बताया कि NASA के द्वारा मार्स 2020 नाम का एक मंगल ग्रह के लिए मिशन को लॉन्च किया गया है और इसी मिशन के अंतर्गत NASA के द्वारा 2021 में एक हेलीकॉप्टर को भी मंगल ग्रह पर भेजा जाएगा और इसी हेलीकॉप्टर का नाम रखा गया इंजेन्यूटी। तो रो, जो रोवर है यहाँ पर उसका नाम है परसेवरेंस और इंजेन्यूटी यहाँ पर हेलीकॉप्टर का नाम है। अगला प्रश्न है, किस स्पेस एजेंसी ने wide field infrared survey telescope का नाम Nancy Grace Roman space telescope रखने की घोषणा की है? तो ये घोषणा कर दी है NASA ने। किसने? NASA के द्वारा ये घोषणा की गई है, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। तो बस आपको ध्यान रखना है कि नैन्सी ग्रेस रोमन, जो कि अमेरिकी स्पेस एजेंसी NASA की पहली मुख्य खगोल वैज्ञानिक थी, जिन्हें हम लोग मदर ऑफ हबल के नाम से भी जानते हैं, इन्हीं के नाम पर एक टेलीस्कोप का नाम बदला गया है।
अगला प्रश्न है, जून 2020 में इनमें से किसको नासा प्रतिष्ठित सेवा पदक से सम्मानित किया गया? तो ये सम्मान मिला है यहाँ पर राजीव रंजीत कुमार जी को, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। तो बस आपको ध्यान रखना है कि रार के चट्टी पंडपति के बाद में ये दूसरे भारतीय बन गए हैं जिनको नासा के द्वारा इस प्रतिष्ठित सेवा पदक से सम्मानित किया गया है। नाम इनका है रंजीत कुमार। अगला प्रश्न है, किस स्पेस एजेंसी के वैज्ञानिकों ने पदार्थ की पांचवी अवस्था बोस आइंस्टीन क्वांटम की खोज की है? तो इसकी खोज की है नासा ने। किसने? नासा के द्वारा इसकी खोज की गई है। तो बस आपको ध्यान रखना है कि हमारे भारत के जो सत्येंद्र नाथ बोस थे, इसके अलावा अल्बर्ट आइंस्टीन थे, उनके द्वारा 100 वर्षों पहले इस पांचवें पदार्थ, पदार्थ की पांचवी अवस्था के बारे में बताया गया था और अभी इनकी खोज की गई है। अगला प्रश्न है, स्टारलिंक प्रोजेक्ट किस स्पेस एजेंसी का एक मिशन है? तो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। इलोन मस्क की जो कंपनी है स्पेस एक्स, उसका मिशन है स्टारलिंक प्रोजेक्ट और इसके अंतर्गत इलोन मस्क का लक्ष्य है कि हम पूरी पृथ्वी को 12,000 सैटेलाइट से घेर देंगे और यहाँ पर इन सैटेलाइट के माध्यम से पूरी पृथ्वी के ऊपर इंटरनेट की कनेक्टिविटी प्रोवाइड कराई जाएगी। तो बस आप ध्यान रखेंगे कि स्टारलिंक प्रोजेक्ट ये है स्पेस एक्स का। अगला प्रश्न है, सांसा ने किस स्पेस एजेंसी के साथ चंद्रमा व मंगल आदि के मानव स्पेस फ्लाइट मिशन के लिए समझौता किया है? तो ये वैसे बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न नहीं है। सांसा जो कि साउथ अफ्रीका की स्पेस एजेंसी है, इसने समझौता किया है नासा के साथ में। तो बस इतना ही आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, जुलाई 2020 में किस स्पेस एजेंसी ने एस्थ्रोस मिशन की घोषणा की है? तो एस्थ्रोस नाम के मिशन की बात करते हैं तो इसकी घोषणा की गई नासा के द्वारा। किसके द्वारा? नासा के द्वारा इसकी घोषणा की गई है। अब एस्थ्रोस की बात करते हैं तो इसका पूरा नाम है astrophysics stratospheric telescope for high spectral resolution observations at sub millimetre wavelength, ये इसका पूरा नाम है। और इसके अंतर्गत नासा की योजना है कि हम अपने स्ट्रेटोस्फीयर में 2.5 मीटर के एक टेलीस्कोप को स्थापित करेंगे और इस टेलीस्कोप को एक गुब्बारे के माध्यम से भेजा जाएगा। तो बस आपको ध्यान रखना है कि दिसंबर 2023 में अंटार्कटिका से इसे लॉन्च किए जाने की घोषणा है नासा की। नाम इसका है एस्थ्रोस मिशन। अगला प्रश्न है, किस स्पेस एजेंसी ने टेस मिशन के 66 नए बाह्य उपग्रहों की बाह्य ग्रहों की खोज की है? तो टेस मिशन ये है नासा का और अभी इसी के द्वारा छाछठ नए बाह्य ग्रहों की खोज की गई है। तो बस आप ध्यान रखेंगे कि टेस ये आपके हैं नासा का। टेस का पूरा नाम है ट्रांजिटिंग एक्सोप्लैनेट सर्वे सैटेलाइट, यानी कि मुख्य रूप से इसका काम ही है कि जो हमारा अंतरिक्ष है उसमें एक्सोप्लैनेट की खोज की जाए।
अगला प्रश्न है, सरेस जो कि अभी हाल ही में समाचारों में है, क्या है? तो सरेस के बारे में आप ध्यान रखेंगे कि यह भी एक एस्ट्रॉयड है, सॉरी बौना ग्रह है, यानी कि यह हमारा एक ड्वार्फ प्लैनेट है। और सरेस की खास बात क्या है? इसकी खास बात यह है कि अभी इसको एक ओशियन वर्ल्ड का दर्जा दिया गया है नासा के द्वारा। किसके द्वारा? नासा के द्वारा इसे ओशियन वर्ल्ड का दर्जा दिया गया है, क्योंकि इसकी सतह के नीचे लिक्विड सलाइन वाटर मिला था और उसी के कारण सरेस को ओशियन वर्ल्ड का दर्जा दिया गया है। और यह है क्या? तो ये एक ड्वार्फ प्लैनेट है। अगला प्रश्न है, चंद्रयान टू के टेरेन मैपिंग कैमरा टू द्वारा खींचे गए चंद्रमा पर एक क्रेटर का नाम किसके नाम पर रखा गया? तो ये जो एक क्रेटर है इसका नाम रखा गया है विक्रम साराभाई जी के नाम पर। किसके नाम पर? विक्रम साराभाई जी के नाम पर रखा गया। तो आप ध्यान रखिएगा कि जो हमारा चंद्रयान टू मिशन था उसके ऑर्बिटर के द्वारा यहाँ पर एक क्रेटर की तस्वीर खींची गई और इसी का नाम विक्रम साराभाई जी के नाम पर रखा गया। अगला प्रश्न है, नॉर्थरोप ग्रुमैन कॉरपोरेशन ने किसके नाम पर एन जी चौदह सिग्नस स्पेसक्राफ्ट का नाम रखा है? तो इन्होंने रखा है कल्पना चावला के नाम पर। किसके नाम पर? कल्पना चावला के नाम पर यह रखा है। तो बस आप ध्यान रखिएगा कि नॉर्थरोप ग्रुमैन कॉरपोरेशन जो कि अमेरिका की एक कंपनी है, इसके द्वारा अपने स्पेस फ्लाइट का नाम कल्पना चावला जी के नाम पर रखा गया है। अगला प्रश्न है, किस देश द्वारा आर्कटिक की जलवायु की निगरानी के लिए आर्कटिक एम उपग्रह को लॉन्च किया जाएगा? तो ये कौन लॉन्च करेगा? ये लॉन्च करेगा रूस। कौन? रूस के द्वारा इसे लॉन्च किया जाएगा। तो आप ध्यान रखेंगे कि 2020 के अंत में और 2023 में यहाँ पर रूस के द्वारा जो आर्कटिक हमारा क्षेत्र है उसकी निगरानी के लिए आर्कटिक एम सैटेलाइट को लॉन्च किया जाएगा। अगला प्रश्न है, जुलाई 2020 में मंगल ग्रह के लिए मिशन लॉन्च करने वाला पहला अरब देश कौन बन गया है? तो पहला अरब देश बना है संयुक्त अरब अमीरात और इनके मिशन का नाम था होप मिशन। क्या नाम था? होप मिशन इसका नाम था और 19 जुलाई को इसे लॉन्च किया गया संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2020 में चीन के द्वारा किस ग्रह के लिए तियान वेन वन मिशन को लॉन्च किया गया? तो ये जो आपके तियान वन, तियान वेन वन नाम का मिशन है, ये लॉन्च किया गया मंगल के लिए। किसके लिए? मंगल के लिए इसे लॉन्च किया गया है। तो बस आप ध्यान रखेंगे कि चीन ने इसे लॉन्च किया है। अब मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर हम लोगों ने कुल मिलाकर के, अ, मंगल ग्रह के लिए चार मिशन के बारे में पढ़ा। एक मैंने आपको बताया कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी क्या है, जिसे 2020 में लॉन्च किया जाना था लेकिन लॉन्च नहीं किया गया। यूएई ने होप के नाम से मिशन लॉन्च किया है, ये भी मंगल के लिए है। नासा ने मार्च 2020 नाम से लॉन्च किया और चीन के द्वारा तियान वेन वन नाम से मिशन लॉन्च किया गया है और ये आपके सभी हैं मार्स।